हलो वेल्कम बैक तो मैं चानल लिस जए और आ इस वीडियो में कुछ चीज बताने ओलाओ जो कि मैं डेली विजिट करता रहता हूं जो कि यह मेरा फेबरेट विपसाइड है छे विपसाइड है इसके लिए आप लोग को बता रहा हूँ क्योंकि जो कि अभी भी 2020 में न्यूग क्रिएटर्स आये यूटूज में जो उन लोग को फोटो कहां से लेना है वीडियो कहां से लेना है वह भी नू कॉपी राइट के स क्योंकि बहुत सारे यूटूबर्स यही फेस कर रहे तो इसके लिए किसी ने वीडियो बनाने के लिए सजेस्ट नहीं किया है तो आज मैं इस वीडियो में 6 वेबसाइड बताने वालाओ जो कि बहुत यूजफूल है फर्स्ट जो कि मैं डेली यूज़ करता रहता हूँ इसलिए आप लोग को इस वीडियो में बताने वालाओ जो कि बहुत यूजफूल है फिडियो को स्टार्ट करते है फर्स्ट वेस साइड है हम लोग का पिन इंट्रेस है तो मैं यहाँ पे गूगल पे जाके सर्च कर रहा हूँ गूगल पे जाके सर्च कर रहा हूँ जो कि अलग अलग कंट्री का अलग अलग पिन इंट्रेस रहता है तो इसका नेम है पिन इंट्रेस देख सकते हैं यहाँ पे मैं टाइप कर रहा हूँ पिन इंट्रेस डालने के बाद यहाँ पे देख लीजिया आ जाएगा अलग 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 कंट्री का अलग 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 रहता ह है तो देख सकते हैं इंडिया का इंडिया का यहां पर देखा दिया है तो simply click करते हैं यहां पर जाने के बाद आप लोग को एक इंटरफेस दिखाई देगा जो की बहुत बहुत creative thing से भारा रहेगा जो की इसमें वीडियो बीडिटिंग का भी है ग्राफिक्स का भी है और आपको sketch करना आता है तो sketch का भी है बहुत इंटरेस में एक बहुत अच्छा ठीक है कि यहां पर youtube जैसा ही आप अपना एक facebook जैसा ही profile क्रेट कर सकते हैं और यहां पर आके यहां का जो भी में बहुत था रहा गया है तो simply मैं डेली यही से विजिट करके आप लोग को creative साइडिया के साथ how to style दिखाता रहता हूं तो देख सकते हैं यहां पर design पर click करोगे तो आप तो बहुत सारा design देखा ही देगा देख सकते हैं यहां पर typography भी अच्छा है typography सभी अच्छा रहत है कि आप यहां पर देख के कुछ creative things copy करके मतलब खुद का कुछ creative things डाल के mix करके उसमें बना सकते हैं और दूसरा website है यह second website है जो कि मैं daily use करता हूँ इसका name है pixel.com मैं इसको भी daily visit करता हूँ क्योंकि इसमें बहुत बहुत जो भी मैं youtube का इडिटिंग करता हूँ सभी वीडियो और photo यही से लेता हूँ मैं जहतर वीडियो इसे लेता हूँ बहुत useful website है यहां पर देख सकते हैं free stock videos photos तो इसमें जाने के बाद हम लोग sorry guys इसमें थोड़ा slow है तो देख सकते हैं यहां पर आभी बहुत सारा website आगया आप यहां पर जाके search कर सकते हो जैसे की videos साहिए देख सकते हैं यहां पर मैं search बार पर किया था कितना बार search करता हूँ तो videos search कर देते हैं यहां पर देख सकते हैं center में videos है उसमें click करने के बाद आपके पास बहुत जारे interface आजाएगा जो कि mostly ज्यादा तर videos ही रहेगा और suggestion में search register काई videos आत सकते हैं right hand click करके भी कर सकते हैं so simply यहां पर website का काम यह है कि फोरवाइट करेगा आपको photo और वीडियो और थर्ड website है जो कि मैं daily use करता हूँ उसका name है विहांस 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 अलग अलग country का mostly बहुत आउट of country का बहुत रहते हैं जो भी ओ लोग डालते रहते हैं तो यहां पर search कर रहा हूँ है विहांस देख लीजिए यहां पर विहांस आगया वेस्ट विहांस लिखके आए ग्राफिक डिजाइन इस ओल आपको कुछ भी चाहिए आप ढूंद सकते हो website के जरी आप कुछ भी चाहिए कुछ भी जूंद सकते हो तो simply अगर मेरे देख सकते है creative things जैसा dogs और man का manipulation किया है तो इसमें भी देख सकते हो बहुत सारे इसका भी pin interest जैसा ही काम है इसमें बहुत सारा creators रहते है इसमें sketch, illustrator और जो नए-नय फिक्सल आर्ट है उसमें से editing हुआ सभी pictures इसमें इसमें ही आता है जो की creators ने अपना portfolio बना के यहां पर डा website के पास यह mostly use करता हूं freepick.com इसका name से ही पता चल जाएगा आप लोगको यह क्या है website है बोलके freepick.com सब almostly पता रहेगा ज्यादातर को इसको बारे में इसमें आप free stock photos phd files download कर सकते हो अगर photoshop चलाते हो तो आपको पता चल पता रहना चाहिए इसमें आपको search करके बहुत स अगर आपके पास already ID है तो फाइड किया वाला इसमें आप प्राइम में click कर सकते हो अगर प्राइम ने है तो आप free में click कर देना और बहुत सारा shortcuts है आप देख सकते है बहुत सारा filters है categories है colors भी मिलेगा आप लोगको तो free में click करना है आप लोगको यहाप और simply अगर आप लो यहाँ से एक मैं यहाँ पर देख लीजिए राय लेफ साइट पर देखा होगा आपने यहाँ पर मैंने download करके रखा है तो यह prefix ही लिया है तो कैसे download करना है आप लोगको मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ एक picture ले लेता हूँ FHD boys के ले लेता हूँ क्योंकि मेरेको mostly use करना परता है तो इसमें ads भी आता रहता है मतलब फिक्शन फर्वेट कंपनी ने सो थोड़ा सा और कर दिया है तो इसको मैं right hand click करके यहाँ पर देख सकते है right click करते है अगर आपको शुरू हो गया है थोड़ा ने शुरू हो गया है थोड़ा ने शुल हो ए चीज के लिए अगर मेरे चैनल पर नवय हो तो फिलिस सब्सक्राइब मैं चैनल ऑलसो घंटे को बजा देना ऐसा ही वीडियो में creative things के साथ डालता रहता हूं तो देख सकते हैं आपको कुछ भी नहीं करना आपको rename करना है तो rename कर सकते हों सो इसमें save कर देता हूं और जाते हैं हम लोग का और चौथा हो चुका है और 5th website भी हम मैं बताने वाला हूं क्योंकि इसमें से आपको prefix से बहुत सारा आपको useful सब मिल जाएगा तो 5th website है unflash.com unflash.com यह भी मैं ऐसा आप लोग को ऐसा website बता रहा हूं कि जो की creatives है so unflash.com यहाँ पे मैं डाल देता हूं dot com नहीं डालने से कुछ problem नहीं है so देख सकते हैं आपर searching में हो रहा है देख सकते हैं आपर unflash.com आ गया इसमें भी आपको मिलेगा ऐसा ही stocks photos और like कुछ photos मिलेगा और creative things देखने को मिलेगा इसमें भी graphics रहता है web designing अगर web designer हो तो आप इसको unflash.com को आप sign up करना ही पड़ेगा necessary नहीं है अगर sign up किया तो आपके पास creative things आता ही रहेगा message आता ही रहेगा mail में आप ले सकते हो photos यहाँ पे categories भी दिखा देता है ऊपर देख सकते हो top of button में दिख सकते हो यहाँ पे categories भी दिखा रहा है तो इसमें आप लोग को क्या चाहिए क्या category में चाहिए देख सकते हो business man, architecture, business man, films, animation, travel, fashion आपको foods कुछ भी मिल जाएगा अगर food का channel हो तो आपको पैस यहाँ पे food के लिए कुछ भी creatives आ जाएगा gaming के लिए भी आ जाएगा कि कैसे design करना है यहाँ पिर कैसे play करना है तो यह था 5th website जो की बहुत useful होता है daily use करता हूं मैं so अब next website के बारे में जाने वाल है 6th website यह बहुत mostly use करता हूं मैं इसका name है the noun project इसमें आपको vector art मिलेगा simply vector art मिलेगा और भी free में use कर सकती हो so the noun project इसमें type कर दिया है मैंने यहाँ पे देख सकते हो right first में यह आ गया SEO हो रखा इसका already तो इसके बात देख सकते हैं यहाँ पे freeze free icons free creators login बोल रहा है इसमें भी login करना परता है necessary नहीं है अगर login किया तो थोड़ा easy रहता है वह ही है so देख सकते हैं मेरा next थोड़ा सा solo है sorry guys तो इसमें भी same है हम लोग को क्या icon चाहिए वह search कर सकते हो जैसे कि आपको कुछ logo बनाना तो यहाँ से idea ले सकते हो search करके कि कैसा कैसा icons मिल रहा है तो इसमें मैं कुछ भी नहीं करने वाला हूँ मैं दिखा रहा हूँ कि यहाँ पे adobe का भी है देख सकते हो mostly में यूज करता हूँ apple का Microsoft का है already इसमें creators two millions तब इसमें आइकोन बहुत सारा मिल जागा अगर आपका food का channel है gaming channel है तो आप यहाँ से search करके देख सकते हो कैसा कैसा मेरे को logo रखना है या फिर जैसे कि मैं यहाँ पे bodybuilder type कर रहा हूँ अगर one more thing किसमें spelling correct होना चाहिए ठीक है एक इसमें थोड़ा बहुत केर है कि इसमें caring है so spelling correct होना चाहिए तब यह found करता है तो इसमें अभी भी गलत दिखा रहा है तो इसमें मैं bodybuilder लिख देता हूँ so I get D-E-L-E-R होता है इसमें confusion हो रहा है तो थोड़ा सा net भी slow है इसके हैंग भी चल रहा है इसके लिए sorry guys so यहां पर मैं search करके दिखाता हूँ आपको लोग को देख सकते हूँ यहां पर 130 sorry 63 icons दिखा रहा है वह अभी free free देख सकते हैं इसमें ads भी running है site creators ने डाल दिया है website creator ने देख सकते हैं यहां पर बहुत सार आपको icon मिल जाएगा आप भी डाउनलोड करके अपने project में use कर सकते हूँ simply अगर आपका जैसे की food का channel है तो यहां पर food search कर दीजे food search करने के बाद आपके पास बहुत सार आजाएगा बहुत सार आइकोन आजाएगा और अलमुस्ट देख सकते हैं 82,000 लब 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 उसके बाद देख सकते हैं यहां पर भी बहुत सार आइकोन है जो कि आपका food का channel है तो यहां से आइकोन को लेके जाके आपका logo में यूज कर सकते हो या फिर photos में creative things में डाल सकते हो mostly मैं आइकोन से उठाता रहता हूँ तो कि so अगर gaming channel है तो आपके पास gaming के लिए भी आ जाएगा देख सकते हैं यहां पर गेम सर्च कर रहा हूँ इसका आइकोन रख सकते हैं जैसे कि अपने दिमाग में रहता है creative things तो अगर प्लीज चैनल को subscribe कर देना यार इतना तक तो देख लिया है तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल और सो प्रेश बेल आइकन ठीक है तो इसमें मैं कहां पर थे हैं यहीं पर आइकोन के लिए मसली यूज होता है इसमें आप कुछ भी एक्सपेट नहीं कर सकते हो creative things creative things नहीं रहता इसमें आइकोन मिलेगा आपको जो कि आप photoshop और कोई भी software में यूज करके इसको अपने project में यूज कर सकते हो thank you so much for watching this video